राजधानी दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण पर सुप्रीम कोर्ट सख्त नजर आ रहा है। शहर में बढ़ते वायु प्रदूषण के स्तर के बीच स्कूल खोलने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली सरकार की खिंचाई की। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली सरकार से पूछा कि जब सरकारों ने बड़ों के लिए वर्क फ्रॉम होम लागू किया है तो बच्चों को स्कूल जाने पर क्यों मजबूर किया जा रहा है। प्रदूषण नियंत्रण पर ठोस प्रस्ताव देने के लिए केंद्र और दिल्ली और साथ ही साथ राज्य सरकारों को सुप्रीम कोर्ट ने 24 घंटे का समय दिया है। कोर्ट ने कहा कि कल सुबह दस बजकर तीस मिनट पर बैठेंगे। अगर केंद्र एक ठोस उपाय के साथ आने में विफल रहता है तो कोर्ट आदेश पारित करेगा। और इस खबर पर ज्यादा अपडेट के साथ मेरे सहयोगी क्रांत कुमार न्यूज रूम से हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। क्रांत, जिस तरीके से यहां पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बड़ी फटकार देखने को मिली है और साफ तौर पर कह दिया गया है कि अगर साथ ही साथ कुछ लाने में विफल रहते हैं तो कोर्ट की तरफ से आदेश पारित किया जाएगा, क्या कुछ अपडेट मिल रही है?
जी बिल्कुल प्रद्युमन, हम आपको बता दें कि जिस तरीके से अभी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई और उन्होंने दिल्ली सरकार को फटकार लगाते हुए साफ कहा कि आप बच्चों के साथ उनकी जान से किस तरीके से खिलवाड़ कर सकते हैं, आपने स्कूल क्यों खोले हैं कि सुबह सुबह लगातार जो Pollution का लेवल है, आज भी अगर हम बात करें तो 600 के पार दिल्ली के कई इलाकों में एक्यूआई लेवल था, जिसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई और दिल्ली सरकार को कहा कि जब आपने बड़ों के लिए वर्क फ्रॉम होम लागू कर रखा है तो ऐसे में छोटे बच्चों को स्कूल जाने क्यों दिया जा रहा है।
जी हम्म
लेकिन दिल्ली सरकार की तरफ से कोई ठोस जवाब नहीं दिया गया। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली सरकार को फटकार लगाते हुए भी कहा कि जिस तरीके से सिलसिलेवार तरीके से पिछली जो सुनवाई हुई थी और अब की सुनवाई में अगर हम देखा जाए तो उनकी तरफ से हलफनामे में यही कहा गया था कि वो लगातार सॉल्यूशन कर रहे हैं, जिस तरीके से तमाम जो फैसले लिए जाने थे दिल्ली सरकार की तरफ से लिए गए हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यही कहा गया कि जो फैसले लिए गए हैं उन पर अमल नहीं किया जा रहा और लगातार जो प्रदूषण का लेवल है उसमें कोई सुधार नहीं हुआ है। दिन प्रतिदिन प्रदूषण का लेवल हर रोज जो एक्यूआई लेवल है वो खराब हो रहा है और दिल्ली में अभी भी जो हवा है वो जानलेवा और ऐसे में बच्चों के लिए स्कूल खोलने का फैसला बिल्कुल गलत था, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली सरकार को एक फटकार लगाई और कहा कि आप इस तरीके से छोटे बच्चों की जान के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल क्रांत, क्योंकि जिस तरीके से देखिए जो दिल्ली की बात की जाए और एनसीआर की बात की जाए तो एक्यूआई जो लेवल है वो लगातार खतरे के निशान के पार जा पहुंचा है। हवा में काफी जहर देखने को मिल रहा है, लेकिन उसके बाद भी दिल्ली सरकार इस तरीके की रणनीति अपना रही है जहां पर बड़ों के लिए वर्क फ्रॉम होम कर दिया लेकिन बच्चों को जबरदस्ती स्कूल भेजने को मजबूर किया जा रहा है। ऐसे में अभिभावक क्या कुछ कह रहे हैं?
देखिए, इस पे अभिभावकों की अगर बात करें तो अलग-अलग राय है। कुछ जो अभिभावक है वो चाहते हैं कि स्कूल खुलने चाहिए, लेकिन कुछ अभिभावक ऐसे भी है कि वो चाह रहे हैं कि जो Pollution की समस्या है वो एक बेहद ही गंभीर समस्या है। बड़ों को तो Pollution को लेकर समस्या आ रही है और ऐसे में बच्चों का घर से बाहर निकलना बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। लेकिन इस बीच सबसे अगर अहम बात यह देखी जाए प्रद्युमन की जो दिल्ली सरकार की तरफ से कोर्ट में हलफनामा दिया जाता है, उनकी तरफ से यही कहा जाता है कि जो कड़े प्रतिबंध लगाने चाहिए वो उनकी तरफ से लगाए जा रहे हैं, जो ठोस निर्णय लिए जाने थे वो लिए जा रहे हैं, चाहे वो कंस्ट्रक्शन साइट को बंद करना हो, ट्रकों की एंट्री हो, चाहे डीजल वाले वाहन हो उनको बंद करना हो।
हम्म
दिल्ली सरकार की तरफ से ऐसे कदम उठाए गए हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने साफ और सख्त लहजे में यह कहा, अगर जल्द ही प्रदूषण पर कंट्रोल नहीं किया गया तो 24 घंटे के अंदर सुप्रीम कोर्ट को निर्णय लेना पड़ेगा, क्योंकि दिल्ली सरकार की तरफ से हर बार सुनवाई में यही कहा जाता है कि वो सख्त कदम उठा रहे हैं और प्रदूषण को लेकर दिल्ली सरकार गंभीर है, लेकिन ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है। हर हर दिन प्रदूषण का जो लेवल है वो खराब हो रहा है और जिससे बेहद ही जो हवा है वो बेहद ही खतरनाक है और ऐसे में बच्चों का घर से बाहर निकलना जो कि बिल्कुल उनकी सेहत के साथ खिलवाड़ से कम नहीं है।
जी बिल्कुल क्रांत, लेकिन जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद दिल्ली सरकार ने स्कूल बंद करने का भी यहां पर ऐलान कर दिया, तो कब तक के लिए स्कूल बंद किए गए हैं, कोई जानकारी इस बारे में आपके पास है क्या?
जी बिल्कुल प्रद्युमन, हम बता दें कि जिस तरीके से दिल्ली सरकार ने फैसला किया था कि स्कूल को बंद किया जाएगा, लेकिन आज फिर से स्कूल खोलने का फैसला लिया गया था, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई और जिस तरीके से जो दिल्ली सरकार के मंत्री थे गोपाल राय, उन्होंने जानकारी दी कि दिल्ली में अभी फिलहाल स्कूलों को बंद किया जाएगा क्योंकि जो प्रदूषण का लेवल है वो ज्यादा है।
बिल्कुल, क्योंकि देखिए प्रदूषण का लेवल जो है वो लगातार एक्यूआई बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में परेशानी सबके सामने खड़े सबके सामने यहाँ पर देखने को मिल रही है। लेकिन दिल्ली सरकार प्रदूषण पर नियंत्रण पाने के लिए क्या कुछ पहल कर रही है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इस बात का भी जिक्र किया है कि तेज हवा के कारण प्रदूषण बीच में कम हो गया था, लेकिन सरकारों ने इसमें कुछ काम नहीं किया।
जी बिल्कुल, अगर हम इसको सिलसिलेवार तरीके से समझे तो हमको थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा।
हम्म
जो दिल, सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली सरकार की तरफ से हलफनामा दाखिल किया गया था, उस हलफनामे में कहा गया था कि जो प्रदूषण को लेकर सड़कों पर धूल मिट्टी जमी होती है उसकी जो जो सफाई करने वाली मशीनें होती है वो दिल्ली सरकार की तरफ से लगाई जा रही है, लेकिन जो उसका बजट है वो एमसीडी के तहत आता है और जो एमसीडी है वो पैसा नहीं दे रही है, जिस वजह से मशीनें इस समय दिल्ली में कम है और जो साफ सफाई की व्यवस्था है उसमें थोड़ी दिक्कत आ रही है। तो वहीं सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी सख्त लिहाजे में कहा गया था कि आप एक दूसरे पे जिम्मेदारी नहीं थोप सकते हैं, ये एकदम जो इस पर फैसला लेना तुरंत फैसला लेना होगा, क्योंकि इस तरीके से एक दूसरे पर इल्जाम थोप कर आप लोगों की जान के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते और एक दूसरे पर आरोप लगाने से आप अपनी जिम्मेदारी से नहीं बच सकते हैं।
जी
सुप्रीम कोर्ट की तरफ से साथ ही साथ ये भी कहा गया था अगर जल्द इस तरीके के फैसले नहीं लिए गए तो दिल्ली में प्रदूषण का स्तर काफी खतरनाक हो जाएगा। और जैसे कि आज उन्होंने सख्त लिहाजे में कहा कि अगर 24 घंटे के अंदर कोई फैसला सरकार की तरफ से ऐसा ठोस कदम नहीं लिया गया तो वो खुद आदेश पारित करेंगे।
चलिए ठीक है क्रांत, हम्म चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया क्रांत तमाम जानकारी देने के लिए। और।